तो again very very good evening sir. आज की क्लास जो होने वाली है बड़ी इंटरेस्टिंग क्लास है, थोड़ा सा हम प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे जाएंगे। आ, कौन है? कृष्णव। आ, जो आप पूछ रहे हैं वो अगला चैप्टर में होगा, रेजिडेंशियल स्टेटस में कब लगेगा नहीं लगेगा वो डेज काउंट करने होंगे। चलिए सर, <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक सर, हम income tax रेट्स की बात करने वाले हैं। सर रेट क्या होता है? रेट होता है आपका कि आपको जो टैक्स देना होता है। मान लो आपने पांच लाख रुपए कमाया, आपने कितना कमाया? पांच लाख, तो आपको कितना टैक्स देना है? दस परसेंट देना है, पांच परसेंट देना है, बीस परसेंट देना है, तीस परसेंट देना है, तो कितना टैक्स देना पड़ेगा, तो वो कैसे निकाला जाए आज की क्लास में वो सीखेंगे हम। इस क्लास के अंदर काफी सारे टर्म्स यूज होने वाले हैं और हम सभी टर्म्स को यहाँ पे थोड़े थोड़े पार्ट्स में क्लियर करते जाएंगे। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में इस रेट के ऊपर हर ये ना, ये जो चैप्टर है ये हर चैप्टर के साथ अटैच होने वाला आने वाले टाइम पे, इसलिए मैं इसको पहले करवा रहा हूं। तो रेट क्या होता है कि गवर्नमेंट ने, यानी जो हमारा income tax डिपार्टमेंट है, उन्होंने एक रेट स्पेसिफाई किया है। यहां पे उन्होंने कहा कि भैया रेट दो तरीके के कर दिए, पहले एक ही हुआ करता था, लेकिन अब गवर्नमेंट का नजरिया थोड़ा चेंज हो गया और गवर्नमेंट ने दो रेट कर दिया है। एक रेट कर दिया है हमारा न्यू टैक्स, इसको मैं न्यू टैक्स रिजीम बोलूंगा, जो कि सेक्शन 115 BAC में है, सेक्शन 115 BAC में है, न्यू टैक्स रिजीम बोलेंगे इसको। एक हमारा है ओल्ड टैक्स रिजीम। सर हमें कौन सा पढ़ना है? हमें दोनों पढ़ना पड़ेगा। सिर्फ इस टैक्स रिजीम की वजह से, ओल्ड और न्यू टैक्स रिजीम की वजह से आपका सिलेबस दो गुना टफ हो गया। कितना टफ हो गया आपका? दो गुना टफ हो गया।
दो गुना टफ हो गया। इसको हम बोलेंगे डिफॉल्ट। डिफॉल्ट मतलब अभी समझाएंगे। और इसको क्या कहेंगे सर? ऑप्शनल। अब डिफॉल्ट और ऑप्शनल में क्या फर्क है ये समझो। जैसे आपको Income tax देना है, गवर्नमेंट ने बोला इधर आ, टैक्स देना है तेरे को, तूने टैक्स दिया ही नहीं दिया, आपने बोला मेरी इनकम इतनी है, आपने गवर्नमेंट को बोला सर मेरी इनकम दस लाख रुपए है, गवर्नमेंट ने बोला टैक्स भर, बोला मेरे को कैलकुलेशन नहीं आता। गवर्नमेंट इस यहाँ पे जो रेट है उससे फटाफट फटाफट कैलकुलेट करके बोलेगा इतना टैक्स। दूसरा एग्जाम्पल सुनिए, आप गवर्नमेंट ने आपको बुलाया इधर आ, तेरी इनकम कितनी है, दस लाख, बोला तूने टैक्स भरा, जी हाँ टैक्स भरा। उसने बोला ये टैक्स तो गलत लग रहा है, मेरे हिसाब से तो ये टैक्स ये है। आप बोलोगे क्या आपका ये वाला टैक्स रेट नहीं, मैंने इस वाले पॉइंट के हिसाब से निकाला है, आपके ऑप्शनल वाले रेट से निकाला है, इसलिए इसको ऑप्शनल बोला गया है। तो गवर्नमेंट का पहले, अगर मैं इस साल से पहले की बात करूं तो ये वाला डिफॉल्ट था, लेकिन फाइनेंस एक्ट तेईस चौबीस के अंदर गवर्नमेंट ने कहा ये डिफॉल्ट होगा और ये वाला ऑप्शनल होगा। यानी जब हम Income tax भरते हैं सारा ऑनलाइन होता है, आईटीआर वगैरह सब देखने वाले हैं हम उसके हिसाब से। तो सर टैक्स का ना एक रेट फिक्स किया गया है और रेट्स कैसे कैसे फिक्स किए गए हैं वो सारी चीजें आज हम देखने वाले हैं और उसके ऊपर काफी सारी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, बहुत सारी चीजें हम करेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। आज की क्लास में भी थोड़ी सी लंबी भी खींच सकती है, लेकिन एक एक करके जब तक हमारे मान के चलो बिल्कुल समझ में नहीं आता तब तक हम इसको छोड़ेंगे नहीं। सर ओल्ड टैक्स रिजीम के सेक्शन क्या है? ओल्ड टैक्स रिजीम का कोई भी ऐसा सेक्शन नहीं है, वो आपका 139 आईटीआर वगैरह में आया करता था। सिर्फ नए टैक्स रिजीम में ये सेक्शन स्पेशली अमेंडमेंट आया है, पहले ये नहीं हुआ करता था, अब आ गया। तो पहले हम एक बार इसको समझेंगे, फिर इसको समझेंगे, और इसको समझने के बाद कुछ क्वेश्चंस इसके, फिर कुछ क्वेश्चंस इसके, फिर दोनों के मिला के क्वेश्चंस को देखेंगे पब्लिक के लिए क्या फायदा है। तो सर जो टैक्स है, गवर्नमेंट ने कहा कि भैया कितने तरीके के पर्सन होते हैं, पहले तो वो ढूंढ के लाओ। तो अगर पर्सन की बात करें तो आपको सेक्शन 231 में मैंने पर्सन बताया था, एक कौन था? इंडिविजुअल, इंडिविजुअल।
ओके सर, एक इंडिविजुअल था। और कौन था सर जिसके अंदर काफी सारे लोग आ जाते हैं? मुझे कमेंट में जवाब चाहिए, आपने अगर पहले करा हो। ये आ गए, ये आ गए, इसके अंदर एक करता है, परिवारवाद आ गया, परिवारवाद आ गया, इसका कोई परिवार फैमिली हो गया, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको क्या बोलते हैं हम? एच यू एफ। सात तरीके के पर्सन बताए थे। इसके बाद सर और कौन होगा, और कौन होगा? मान लो कोई दो पर्सन हो गए और ये दोनों एक, ये ये इंडिविजुअल हो गया, एक ये इंडिविजुअल हो गया, ये भी इंडी और ये भी इंडी, दोनों मिलके व्यापार कर रहे हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं कराया। जल्दी बताओ, इन दोनों ने मिलके अपना बिजनेस स्टार्ट किया, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया, तो इसको क्या बोलेंगे? फटाफट कमेंट में बताओ, इसे क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। सही जवाब दिया, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल यानी बी ओ आई। इसी के साथ एक और आ गया, मान लो एक और आ गया सर, मान लो एक ये बिजनेस है, अरे बिजनेस के पैर कब से हो गए? एक ये बिजनेस है, इस बिजनेस को हमने एच यू एफ कहा, एक ये है, इसको मैंने इंडिविजुअल कहा। अब इन दोनों ने आपस में बिजनेस स्टार्ट किया, रजिस्ट्रेशन इन्होंने नहीं करा रखा, बताओ इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे हम, इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, जल्दी बताओ। अरे नालायक, लोकल अथॉरिटी नहीं, लोकल अथॉरिटी नहीं, इसको क्या बोलेंगे बताओ, इसको क्या बोलेंगे? हाँ, association of person, association of person AOP. इसको मैंने बोला था दोनों को एक में ही रखूंगा, तो तीन हो गए यहाँ। चौथे की बात करें, चौथे की बात करें, चौथे की बात करें, मान लो एक प्राइवेट लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड है, तो इसको हम बोलेंगे कंपनी, इसको बोलेंगे कंपनी। पांचवा मान लेते हैं, पांचवा, इसको थोड़ा आगे कर देते हैं। ओहो, मान लो भगवान, गॉड, गॉड को किसमें रखें? एक दो तीन, चौथे को मान लेते हैं भगवान है, गॉड है, मान लो गॉड है, गॉड है या कोई कॉलेज है, मैंने गॉड का एग्जाम्पल लिया था, तो गॉड को किसमें रखने के लिए बोला था बताओ? गॉड को किसमें रखने के लिए बोला था? गॉड को किसमें रखने के लिए बोला गया था? Artificial person.
जुडिशियल पर्सन, जुडिशियल पर्सन इसमें रखने को बोला गया। ओके, इसके बाद मान लो ए है और बी है, दोनों मिलके बिजनेस कर रहे हैं, इन्होंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लिया, तो जब रजिस्ट्रेशन इन्होंने करा ही लिया तो इसको क्या नाम दिया गया था सर? इसको पार्टनरशिप फर्म। कितने हो गए? एक दो तीन चार पाँच छः। एक कौन सा रह गया सर? एक रह गया हमारा लोकल अथॉरिटी, जैसे एमसीडी। क्या सभी स्टूडेंट को ये बातें याद है? तो आज जो हम टैक्स रेट सीखेंगे, एक इसके टैक्स रेट की बात करेंगे, एक इसके टैक्स रेट की बात करेंगे, एक इसके टैक्स रेट की बात करेंगे, एक इसके टैक्स रेट के लिए बात करेंगे और एक इसके टैक्स के लिए बात करेंगे। बाकी जो बच गए हमारे ये कहाँ गया, कंपनी, पार्टनरशिप और लोकल अथॉरिटी, इनके ऊपर टैक्स रेट अलग लगता है, उसके ऊपर नए टैक्स रेट और पुराने टैक्स का कोई सवाल नहीं है, उनके ऊपर तो कोई अलग ही हमारे लिए प्रोविजन बनाए गए हैं। तो आज जो हम टैक्स की बात करने वाले हैं, इनके लिए बात करने वाले हैं। तो सर हमारा सबसे पहली बात, ये टैक्स रेट जो लगेगा वो किसके ऊपर मैं बात करूंगा आज? इंडिविजुअल पे। और किस पे सर? एच यू एफ। और किस पे सर? और करेंगे हम किस पे? ए ओ पी और बी ओ आई और आर्टिफिशियल पर्सन। अगर इसमें से कोई भी हुआ तो उनको टैक्स एक जो मैं अब बताने वाला हूं उस स्लैब रेट के अकॉर्डिंग इनको टैक्स देना पड़ेगा। इनको बोला गया भाई तुम्हें टैक्स कितना देना है। मान लो सपोज करो, सपोज करो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट है और जो गवर्नमेंट है वो किससे टैक्स रिसीव करेगा, हम सारा एग्जाम्पल इंडिविजुअल के हिसाब से लेके चलेंगे क्योंकि सिलेबस इंडिविजुअल का है। मान लेते हैं राम है, गवर्नमेंट ने, ये गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने पूछा किससे, राम से, कि भाई तुम कितना कमाते हो। राम ने बोला मेरी कमाई, और पूरे साल की बात कर रहे हैं, राम बताओ कितना कमाते हो। राम ने बोली मेरी कमाई एक लाख रुपए है।
सरकार ने कहा एक लाख रुपए है, लाओ टैक्स। राम ने बोला भाई कैसी बात कर रहे हो, एक लाख रुपए पूरे साल में कमा पाता हूं और बारह से डिवाइड करो तो हर महीने की कितनी इनकम आ गई, एक बार डिवाइड करके देख लेते हैं और फिर बताते हैं सरकार को। तो सात आठ हजार रुपए के आसपास इनकम आ जाती है, एटी एट हंड्रेड मान लेते हैं ये आ गया। बोला आठ हजार रुपए महीने में कमाता हूं और आप मुझसे टैक्स मांग रहे हैं, मैं आपको चलो टैक्स भी दे देता हूं तो मैं तो भूखा रह जाऊंगा, मेरे बाल बच्चे भूखे रह जाएंगे। गवर्नमेंट ने सोचा बात तो सही है। गवर्नमेंट हमेशा जब भी सोचेगी वो पब्लिक के फेवर में सोचेगी। गवर्नमेंट ने बोला बात तो सही है, बोला चलो भाई राम तुम्हें टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। एक व्यक्ति आया, मान लेते हैं मोहन। मोहन ने, गवर्नमेंट ने पूछा मोहन भाई तू बता तेरी इनकम कितनी है। इसने बोला मेरी इनकम दो लाख रुपए है भाई साहब, साहब मेरी इनकम दो लाख रुपए है। बोला तेरी इनकम दो लाख रुपए, तू एक महीने के कितना कमाता है? बोला एक महीने के ज्यादा नहीं, मैं सोलह हजार रुपए कमाता हूँ और मेरे तीन चार बच्चे हैं, बड़ी मुश्किल से उनका पालन पोषण होता है, किराए के कमरे में रहता हूँ, मैं कैसे टैक्स दूंगा? गवर्नमेंट ने बोला अगर इससे मैं टैक्स ले लूंगा तो इसके पास और कम पैसे हो जाएंगे। गवर्नमेंट ने बोला चल ठीक है यार, तू भी टैक्स मत दे। एक व्यक्ति आया, मान लेते हैं सोनल। सोनल से पूछा सोनल बताओ कितनी इनकम है तुम्हारी? सोनल ने बोली मेरी इनकम है साढ़े चार लाख रुपए, साढ़े चार लाख रुपए। अब साढ़े चार लाख रुपए के हिसाब से अगर मैं पूरे साल का कैलकुलेट करूं, मेरा कैलकुलेटर नजर नहीं आ रहा, मैं तक एग्जैक्ट आ गया, नजर आ गया। साढ़े चार लाख रुपए के हिसाब से अगर मैं एक्चुअल कैलकुलेट करूं तो ये आ गया सैंतीस हजार, सैंतीस हजार पांच सौ, सैंतीस हजार पांच सौ। बोला सोनल ने बोला मेरे सैंतीस हजार पांच सौ रुपये मेरी इनकम है, मेरे बड़े खर्चे हैं, मेरे अपने ऊपर खर्चे होते हैं, ब्यूटी पार्लर के मेरे खर्चे हैं, इसके साथ साथ मेरे पता नहीं मतलब बहुत खर्चे हैं, मेरे पैसे ही नहीं बचते। गवर्नमेंट ने बोला चलो तेरे पास भी पैसे नहीं बचते तो एक काम करो सोनल, तुम भी टैक्स मत दो। हद है सर, आप इससे भी टैक्स नहीं मांगेगी गवर्नमेंट, इससे भी नहीं मांगेगी, इससे भी नहीं मांगेगी, तो किससे मांगेगी? चलो मान लेते हैं सोहन। सोहन से पूछा कि भैया तेरी इनकम बता, इसने बोला मेरी इनकम पांच लाख रुपए है। तो गवर्नमेंट ने बोला भाई पांच लाख के हिसाब से तेरी साल की इनकम निकालते हैं, पांच लाख के हिसाब से तेरी साल की इनकम निकालते हैं। तो बोला भैया इकतालीस हजार है। बोला भैया मेरी भी इनकम ऐसे है, मैं बहुत गरीब हूं। बोला नहीं नहीं अब नहीं बचेगा, तुझसे मैं टैक्स लूंगा।
गवर्नमेंट ने एक पैरामीटर सेट किया कि कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनसे हमें टैक्स लेना चाहिए, जिसकी इनकम कितनी हो। यानी इन सभी से गवर्नमेंट ने टैक्स नहीं लिया। एक पल को मैंने एग्जाम्पल लिया है, इससे बोला कि मैं तुझसे टैक्स लूंगा। तो इसका मतलब सर गवर्नमेंट जब टैक्स लेती है तो ये भी देखती है कि कुछ इनकम तक उसको माफ कर दिया जाता है कि इस पे हम आपसे टैक्स लेंगे ही नहीं, जिसको बोला जाता है बेसिक एग्जेम्पशन। क्या बोलेंगे इसको? आपकी इनकम पचास हजार रुपए साल की है, गवर्नमेंट आपसे टैक्स लेगी क्या? नहीं लेगी। उसको क्या बोलोगे आप? बेसिक एग्जेम्पशन। उसको क्या बोलोगे? बेसिक एग्जेम्पशन। अच्छा सर बेसिक एग्जेम्पशन तो कितने कितने परसेंट किस किस से टैक्स लेंगे, इन्हीं बातों को आज पढ़ने वाले हैं। तो कितने कितने पे, तो गवर्नमेंट ने कहा, गवर्नमेंट ने कहा up to up to three lakh, अगर आपकी इनकम तीन लाख है तो हम मान के चलेंगे आप बहुत बेचारे हो, हम मान के चलेंगे कि आप बड़े बेचारे हो, और अगर आप बेचारे हो तो आपसे हम टैक्स जो लेंगे वो कम लेंगे, बेचारों से कम टैक्स लिया जाएगा या फिर छोड़ दिया जाएगा। बोला आपसे हम टैक्स कुछ भी नहीं लेंगे, यानी जिस व्यक्ति की इनकम तीन लाख रुपए है उससे हम टैक्स लेंगे ही नहीं, गवर्नमेंट ने फैसला किया। यानी सर अगर आपकी सैलरी तीन लाख रुपए और डिवाइड बारह करें, पच्चीस हजार महीने की सैलरी है, तो आपके ऊपर टैक्स लगेगा ही नहीं। अभी हम ये भी आगे और भी चर्चा करेंगे इस पे। अच्छा सर अगर आपके नेक्स्ट, यानी अगर आप तीन लाख एक रुपए, तीन लाख रुपए तक तो कुछ नहीं लगेगा, तीन लाख एक रुपए से लेके अगर आपकी इनकम होती है छह लाख रुपए तक, गवर्नमेंट ने बोला अब हम आपसे टैक्स लेंगे, कितना टैक्स लेंगे? पांच परसेंट। यानी तीन लाख से छह लाख रुपए तक होगी तो आपसे कितना टैक्स लेंगे हम? पांच परसेंट लेंगे। अभी हम सीखेंगे भी एग्जाम्पल में। फिर गवर्नमेंट ने बोला नेक्स्ट, नेक्स्ट छोड़ दो, मैं अपने सिंपल लैंग्वेज में लिख देता हूं, फिर मैं बुक्स के लैंग्वेज दिखा दूंगा। अब अगर आपकी इनकम हुई छह लाख एक रुपए से लेके नौ लाख रुपए तक अगर इनकम हुई तो गवर्नमेंट ने बोला हम आपसे दस परसेंट टैक्स लेंगे। ओहो, अगर सर इससे ज्यादा हुआ तो गवर्नमेंट ने बोला नौ लाख एक रुपए अगर आपकी इनकम होती है और उससे बारह लाख रुपए तक इनकम होती है तो हम आपसे टैक्स लेंगे बीस परसेंट, यानी पांच दस डबल होता गया, बीस परसेंट हो गया। इसके बाद गवर्नमेंट ने बोला अगर आपकी इनकम बारह लाख, बारह लाख एक रुपए हुआ से लेके, यानी बारह लाख से अधिक हुआ और पंद्रह लाख रुपए तक हुआ तो आपसे जो हम टैक्स लेंगे वो लेंगे तीस परसेंट, सॉरी पच्चीस परसेंट।
उससे लेंगे हम, एक रेट रह गया बीच में, दस के बाद पंद्रह है, पंद्रह परसेंट और इनसे लेंगे बीस परसेंट, पांच पांच का डिफरेंस है। इसके बाद अगर पंद्रह लाख रुपए से जितना भी ज्यादा होगा, जितना भी ज्यादा होगा सब पे ले लेंगे हम तीस परसेंट, सब पे ले लेंगे हम तीस परसेंट। गवर्नमेंट ने ये कुछ क्राइटेरिया सेट किया। सर ये क्राइटेरिया एक बार समझाओ तो हमें अच्छे से समझ में आएगा। बिल्कुल अभी समझाएंगे, इतनी जल्दी थोड़ी खत्म होगा ये टॉपिक, जब तक आपके खून में नहीं मिल जाता तब तक ये चलता रहेगा। सर एक एग्जाम्पल बताओ। चलो मैं एग्जाम्पल नंबर वन, मिस्टर राम की इनकम, गवर्नमेंट बहुत चालाक है, इनकम मान लो चार लाख रुपए है, तो गवर्नमेंट ने कहा आपका up to up to three lakh तो आपके ऊपर कुछ भी टैक्स नहीं देना, नील। इसके बाद बैलेंस जो बचा, कितना बचा बैलेंस, एक लाख, तो इसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा पांच परसेंट, तो एक लाख के ऊपर पांच परसेंट आपका टैक्स बनता है साहब पांच हजार रुपये, आपका टैक्स बनता है साहब पांच हजार रुपये। टैक्स बना हमारा, टैक्स बना हमारा पांच हजार रुपये। एग्जाम्पल नंबर टू, मान लो आपका इनकम, इनकम हुआ चार लाख पांच छह लाख दस हजार, छह लाख, अभी रिबेट की भी बात करेंगे हम, छह लाख दस हजार, तो आपके जो फर्स्ट आपकी कमाई होगी फर्स्ट तीन लाख तक, तो आपको सरकार ने माफ कर रखा है, माफी दे दी। तो सर तीन लाख से जो ऊपर होगा यानी छह लाख है, तो नेक्स्ट के जो थ्री लाख होंगे, नेक्स्ट थ्री लाख होंगे, उसके ऊपर सरकार ने बोला हम आपसे लेंगे कितने परसेंट, पांच परसेंट, that is पंद्रह हजार। तो आपके छह लाख तो हो गए खत्म, अब कितने बचे, दस हजार। तो बोला नेक्स्ट जो आपके बचे हुए हैं, नेक्स्ट जो आपके दस हजार हैं उस पे लेंगे हम सीधा सीधा दस परसेंट से, दस परसेंट से एक हजार, तो आपका जो टैक्स बनेगा वो बनेगा हमारा सोलह हजार। टैक्स जो बनेगा सोलह हजार, टैक्स बनेगा सोलह हजार।
यानी सर हमारा टैक्स का रेट क्या है सर? सर पाँच परसेंट है, दस परसेंट है, पंद्रह परसेंट है, बीस परसेंट है और तीस परसेंट है। कैसे कैसे सर? पहले तीन लाख माफ, फिर नेक्स्ट तीन लाख, यानी तीन तीन लाख का गैप है, फिर नेक्स्ट तीन लाख, फिर नेक्स्ट तीन लाख और फिर नेक्स्ट तीन लाख और फिर खत्म, जो मैंने यहां पे लिखा हुआ है। चलो एक सवाल आपको दें, आप निकाल के बताओगे मुझे, क्योंकि मुझे टेस्ट करना है। अब काफी सारे ये वीडियो जो है वो काफी सारे सैलरीड पर्सन या प्रोफेशनल भी देखते हैं, तो मैं बिल्कुल बेसिक से करा रहा हूँ, एकदम जीरो, जीरो के माइनस से स्टार्ट कर रहा हूँ सर मैं, क्योंकि मेन मुद्दा है मेरा समझाना। एकदम फटाफट वाले जो आ, कई बार मैं यूट्यूब पे वीडियो डालता हूँ तो बहुत फटाफट वाले आते हैं कि सर पाँच मिनट में टॉपिक मिले खत्म, तो उनके लिए वीडियो मैं बनाता ही नहीं। आपको सीखना है, एकदम लर्निंग करना है तो उनके लिए वीडियो। आप चलिए मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूं, आप मुझे करके दिखाइए, उम्मीद है आप कर देंगे। मेरी इनकम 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 पांच लाख है, इनकम पांच लाख है, मेरी इनकम कितना है? पांच लाख, पांच लाख। हाँ पिछले स्लाइड दिखाएंगे, प्रॉपर लिखवाएंगे। पांच लाख में बताओ कितना होता है? पांच लाख। चलो मैं पिछले स्लाइड के सामने रख देता हूं इनकम, ठीक है। पांच लाख रुपए अगर मेरी इनकम हुई, पांच लाख रुपए हुई, तो बताओ मेरा टैक्स कितना बन रहा होगा। पांच लाख इनकम हुआ तो टैक्स निकाल के बताओ, फटाफट निकाल के बताओ, देखते हैं सबसे तेज कौन बताता है पांच लाख के इनकम पे कितना टैक्स बनेगा। अभी हम सीख रहे हैं न्यू स्लैब, दैट इज एक सौ पंद्रह बी ए सी। ये अभी डिफॉल्ट भी बोलते हैं और ये न्यू वाला है, आपका न्यू है ये डिफॉल्ट। वैसे तो अब न्यू नहीं बोलेंगे क्योंकि ये डिफॉल्ट हो चुका है। हर्ष ने कहा सर दस हजार होगा। ओहो, मनन ने भी दस हजार, तनिष्क ने भी दस हजार, अमित ने भी दस हजार, बाकी सभी बच्चे जवाब देंगे। देखें सभी बच्चे कर क्या रहे हैं। शिवानगी ने भी दस हजार, शिवानगी ने भी दस हजार। और बच्चे बताओ। बस बच्चे तो ज्यादा लाइव हैं। आ गया जवाब, एक और आ गया। अर्नब ने भी दस हजार, नायाब ने भी दस हजार। हर एक बच्चा जवाब दे, अगर एक बच्चे का भी गलत आएगा तो मुझे फिर कॉन्सेप्ट को और ले जाना पड़ेगा। सभी का लगभग लगभग जवाब आ गया है, ईशान का भी और नव्या का भी दस हजार। और दस हजार आपने कैसे निकाला? पहले तीन लाख रुपए खत्म कर दिए, बच्चे दो लाख, दो लाख पे पांच परसेंट दस हजार। जिस बच्चे ने दस हजार निकाला है उसका hundred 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 percent ठीक है। हमारा आंसर क्या है? दस हजार। ओके, कैसे आया सर दस हजार? दस हजार हमारा आया, यानी पहले जो तीन लाख है, फर्स्ट थ्री लाख है, उस थ्री लाख पे तो सरकार ने बोला कि हम तुम्हें माफ करते हैं, और बाकी बच गए हमारे कितने और दो लाख। सरकार ने बोला नेक्स्ट थ्री लाख तक पांच परसेंट रखेंगे, तो ये तो पांच परसेंट के कैटेगरी में आएगा, तो इस पे कितना आया दस हजार, और आपने बोल दिया दस हजार। जो हम अभी कर रहे हैं इसको बोलते हैं स्लैब रेट। इसको क्या बोलते हैं? Slab rate. स्लैब के मतलब इतनी इनकम तक इतनी रहेगी, इतनी इनकम तक इतनी, एक स्लैब है यहाँ पे बना हुआ। और यहाँ पे बेसिक एग्जेम्पशन, जितने सरकार कहती है कि हम आपसे इस पे पैसे लेंगे ही नहीं, तो इसको क्या बोलते हैं? Basic exemption limit. कई बार आप कई जगह किताब पे देखोगे तो इसको बोलते हैं बेसिक, अरे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट। तो मैं आज के बाद बीईएल भी बोल दूंगा कई बार, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट क्या होता है, दस हजार। ओके, यानी सर एक बात तो तय हो गया, जो हमारा डिफॉल्ट टैक्स रिजीम है, एक बार ध्यान दीजिए क्या कहते हैं यहाँ पे, ये जो किताब में आपका लिखा होता है कुछ ऐसे लिखा होता है, उसी चीज को मैंने यहाँ पे बता दिया। कहता है रेट प्रिस्क्राइब जो है एक सौ पंद्रह B A C income tax act उन्नीस सौ इकसठ के हिसाब से, मतलब एक्ट तो उन्नीस सौ इकसठ है, provide that concessional rate tax individual, H U F, A O P, B O I and artificial judicial person का ये टैक्स रेट होगा। Local authority, company, partnership firm, इनका टैक्स रेट कुछ अलग ही है जो हम इसके अंदर कवर नहीं करेंगे। अगर मैं कंपनी हूं, पार्टनरशिप फर्म हूं, तो मैं बोलूं मेरी इनकम पांच लाख है, तो क्या मेरी इनकम पे तीन लाख रुपए का एग्जेम्पशन मिलेगा बेसिक? नहीं भाई, तुम्हारे लिए अलग से प्रोविजन बना रखा है गवर्नमेंट ने, वो अलग प्रोविजन है। अभी हम सिर्फ इन लोगों की बात करेंगे। कितने लोगों की बात करेंगे? एक, दो, इसको तो मैं एक ही मान लेता हूं, तीन और एक, चार लोगों को अलग अलग काउंट कर लिया गया है। उसके लिए ये क्या कहता है, तीन लाख रुपए तक कितने टैक्स होंगे? निल। तीन लाख से लेके छह लाख तक आपके कितना होगा? पांच। फ्रॉम छह लाख से लेके नौ लाख रुपए तक दस परसेंट, नौ लाख से लेके बारह लाख तक पंद्रह परसेंट, बारह लाख से पंद्रह लाख तक बीस परसेंट, और पंद्रह लाख से ऊपर जितना मर्जी कमा लो उस पर लगेगा आपका तीस परसेंट। गवर्नमेंट का टैक्स रेट बहुत हाई है। अगर आपकी एक करोड़ इनकम है तो सोचो आप तीस परसेंट के स्लैब में आओगे, तीस लाख रुपए आपको टैक्स देना पड़ेगा, आपके पास सिर्फ सत्तर हजार रुपए आएंगे। हर बार हर बार गवर्नमेंट जो है बजट लेके आती है, हर साल हर साल फेब में लेके आती है। और फेब में जो बजट आता है इसमें बहुत सारे सैलरी वाले लोग होते हैं, छोटे व्यापारी होते हैं, यानी स्मॉल ट्रेडर होते हैं, सैलरी वाले person, small trader H U F, government से गवर्नमेंट से बड़ी उम्मीदें होती हैं इनको। ये हमारे गवर्नमेंट है। और गवर्नमेंट कौन है हमारा? निर्मला, निर्मला सीतारमन। ये हैं हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन से ये सभी पब्लिक एक उम्मीद लगाए बैठते हैं, उम्मीद लगाए बैठते हैं कि मेरे लिए कुछ करो, मेरे लिए कुछ करो। तो इनको क्या डिमांड है? इन सभी पब्लिक की एक ही डिमांड है कि हमारी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट को बढ़ाओ, हमारे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट को बढ़ाओ। आप कहते हो तीन लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, इसको पांच लाख कर दो प्लीज, इसको दस लाख कर दो प्लीज, ताकि हम इतने इनकम पे तो बच जाएं। तो ये इनको बढ़ाना पड़ता है। पहले पता है बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट क्या हुआ करता था? स्टार्टिंग में डेढ़ लाख होता था, डेढ़ लाख से इवन कम ही था हमारा, नब्बे हजार था। तो जैसे जैसे मैं दस साल पंद्रह साल पहले की बात करूं, नब्बे हजार था, फिर डेढ़ लाख हुआ, फिर दो लाख हुआ, फिर ढाई लाख हुआ, अब तीन लाख हो गया। तो ये समय समय पे बढ़ाते रहते हैं और काफी समय से तीन लाख, पिछले साल ही ये तीन लाख रुपए किया गया है। तो ये बोलते हैं तीन लाख में हमारा गुजारा नहीं होगा, तीन लाख नहीं होगा। गवर्नमेंट ने कहा चुप, निर्मला सीतारमन ने कहा चुप, तीन लाख रुपए ही बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट होगा, इससे ज्यादा नहीं देंगे, जाओ। सैलरी वाला पर्सन कहता है मैम, मैडम फाइनेंस मिनिस्टर, हमारी इनकम तीन लाख तक अगर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट दोगे तो इस बार वोट हम आपको देंगे ही नहीं, क्योंकि आप हमारी सुन ही नहीं रहे हो। जनता क्या चाहती है? जनता एक ही बात चाहती है, हमारी सरकार सुने, हमारे मन मुताबिक के फैसले आ जाए, और हमारे मन मुताबिक नहीं तो हमारे मन के कम से कम पचास परसेंट मुताबिक तो आए। पब्लिक अगर आपकी इनकम एक करोड़ है, एक करोड़ पे आपको तीस लाख रुपए, इवन तो तीस लाख तो मैंने कम बताया, ज्यादा ही देना पड़ सकता है। तीस लाख रुपए अगर आपको टैक्स देना पड़ेगा तो आप क्या चाहोगे? यार एक करोड़ में से तीस लाख टैक्स निकल गए, सत्तर लाख ही बचे हैं। गवर्नमेंट अगर ऐसा करती कि एक करोड़ तक टैक्स नहीं लेती तो सारे के सारे एक करोड़ मेरे जेब में आते, तीस लाख के एक हम कार खरीद लेते, तीस लाख का हम ये खरीद लेते। तो आपकी तो उम्मीद यही रहेगी ना कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट बढ़ाए। तो जो छोटे, अब जितने भी स्मॉल तीन लाख तक इनकम को गरीब माना गया, लेकिन सबों ने बोला भाई महंगाई इतनी बढ़ गई है, पेट्रोल बढ़ रहा है, सिलेंडर बढ़ रहा है, सब कुछ बढ़ रहा है, तीन लाख रुपए से बात नहीं चलेगा, इसे एक बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट को बढ़ाओ।
सभी पब्लिक से बोलना चालू कर दिया। जब ये बात उठी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट बढ़ाओ, तो निर्मला सीतारमन को डर लगा कि कहीं हम चुनाव हार ना जाए, तो उन्होंने कहा कि हम इस बेसिक एग्जम्पशन लिमिट को नहीं बढ़ाते, आपके Income tax में हम टैक्स लाइबिलिटी में छूट दे देंगे। सर ये क्या बात कह रहे हो, Income tax जो आपकी लाइबिलिटी बनेगी उस लाइबिलिटी को माफ कर देंगे। इसका मतलब सर ये जो हम निकाल रहे थे, ये जो निकाला that is ये था टैक्स लाइबिलिटी, टैक्स जो देना था आपको, बोला इसके ऊपर हम छूट दे देंगे। तो इन्होंने एक सेक्शन को इंट्रोड्यूस किया निर्मला सीतारमन ने और बोला आज से हम एक सेक्शन लेके आ रहे हैं 87A, इसके अंदर कुछ प्रावधान होगा और उस प्रावधान को बताते हैं कि आपकी इनकम अगर इतने तक हुई तो आपको पच्चीस हजार रुपए तक का हम और बेनिफिट देने को तैयार हैं। ये टैक्स लाइबिलिटी की बात कर रहे हैं, अभी समझेंगे ये पच्चीस हजार रुपए क्या है। यानी आपकी अगर टैक्स बन रहा है पच्चीस हजार, आप टैक्स मत देना, हम 87 ए से रिबेट देंगे, ना कि हम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट बढ़ाएंगे। मतलब सर रिबेट का मतलब क्या है सर ये तो बताओ, रिबेट का मतलब क्या है? ओके, रिबेट का मतलब जानना चाहते हो तो रिबेट का मतलब देखो, मान लेते हैं मोहन, मोहन की इनकम छह लाख है, इसके टैक्स लाइबिलिटी तो अप टू थ्री लाख, यहां पे रेट लिख देंगे, यही फॉर्मेट फॉलो कर लेंगे हर जगह, जो कि हमारे लिए एक सिस्टमेटिक बन जाए, है ना, एक हम सिस्टमेटिक बना लेते हैं ताकि आपको देखने में थोड़ा सुंदर सुंदर लगे, सुंदर सुंदर। चलो आपको भी एकदम साफ सफाई से नोट करना है। तीन लाख तक बोला रेट तो होगा ही नहीं, यहाँ पे टैक्स आपका जीरो, आपका टैक्स जीरो। अच्छा सर, बाकी नेक्स्ट जो आपके थ्री लाख हैं उसके ऊपर हम लेंगे आपसे पांच परसेंट, जो कि बनते हैं पंद्रह हजार। आपका टैक्स लाइबिलिटी बन गया, टैक्स लाइबिलिटी बना that is आपका पंद्रह हजार। गवर्नमेंट ने बोला आपको टैक्स नहीं देना, हम आपको रिबेट देते हैं 87A, section 87A rebate.
आपको पंद्रह हजार रुपए हम अपनी जेब से भर देंगे, गवर्नमेंट ने आपको टैक्स देना ही नहीं है, आपका टैक्स लाइबिलिटी बनेगा जीरो, टैक्स लाइबिलिटी। यानी गवर्नमेंट ने बेसिक एग्जेम्पशन पे नहीं, उसके जो बाद के जो टैक्स बन रहा होगा तो वो हम अपने जेब से भर देंगे। पब्लिक ने पूछा सर ये फिर तो हमें पागल बना रहे हो, कितने तक? गवर्नमेंट ने बोला हम पच्चीस हजार रुपए तक अपने जेब से भरने के लिए तैयार हैं, पच्चीस हजार तक अपनी जेब से भरेंगे, लेकिन पच्चीस हजार के ऊपर आपको देना ही देना पड़ेगा। अगर आपका income tax लाइबिलिटी सत्ताईस हजार आ रहा है, देना ही देना पड़ेगा आपको। सर तो सत्ताईस देंगे या दो देंगे, उसको सीखते हैं अभी। तो सत्तासी ए क्या करता है, ये आपको क्या देता है सर, एक रिबेट देता है। ये क्या दे रहा है आपको, रिबेट दे रहा है। डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल लेंगे, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल को लेके हम करते जाएंगे। चलिए एक और देखते हैं एग्जाम्पल। ये फॉर्मेट तो यही रखेंगे, बस इनकम चेंज करते जाएंगे, ठीक है। इनकम मान लो हो गया सात लाख, तो up to up to three lakh, up to three lakh, up to three lakh कितने होने वाले हैं? कोई टैक्स रेट नहीं है, नील, आप नील लिख दो, जीरो लिख दो। इसके बाद next three lakh, next three lakh five percent, तो कितना आएगा ये पंद्रह हजार का टैक्स लग गया। अब एक लाख और बच गया, तो नेक्स्ट जो भी बैलेंस बचा, नेक्स्ट बैलेंस पे बैलेंस एक लाख है, एक लाख पे दस परसेंट, that is कितना होगा दस हजार, और आपका टैक्स कितना हो गया पच्चीस हजार। सरकार ने बोला चिंता नहीं, आपका रिबेट, रिबेट 87A section लिखना पड़ेगा, कैपिटल ए है, अगर आपने स्मॉल ए भी लिख दिया तो आंसर गलत हो जाएगा। पच्चीस हजार रुपए तक का रिबेट है, आपको टैक्स जो देना है that is zero, आपको टैक्स कितना देना है जीरो। तो इसका मतलब सर हमारा सात लाख रुपए अगर हम अर्निंग करते हैं तो हमें कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है, हमें कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है। अगर सात लाख रुपए की हम अर्निंग करते हैं तो कोई टैक्स देने की जरूरत ही नहीं है। आ, आ, आ।
ओके, क्या एक सवाल आप करके दिखाएंगे? यहां तक समझ में आया? यानी पच्चीस हजार। मैं एक सवाल और करा देता हूं, चलो एक सवाल और करा देता हूं, तो आपसे फिर कुछ सवाल पूछेंगे। मान लीजिए, मान लीजिए, क्या माने सर, मान लीजिए आपका टैक्स बनता है इनकम दस लाख, तो क्या करेंगे? दस लाख, तो दस लाख की इनकम पे नेक्स्ट, नेक्स्ट थ्री लाख, थ्री लाख पे कितने? पांच परसेंट, दैट इज आपका हो गया पंद्रह हजार। नेक्स्ट थ्री लाख पे दस परसेंट, दैट इज कितना हो गया? तीस हजार। तो तीन तीन छह तीन नौ हो गए, बचे कितने? नेक्स्ट एक लाख पे कितने परसेंट? पंद्रह परसेंट, दैट इज पंद्रह हजार। अब इनकम कितना बना? पैंतीस, पैंतालीस और पंद्रह, यानी तीस तीस साठ हजार। अब मैं लेने लगा एटी सेवन ए पच्चीस हजार। निर्मला सीतारमन, निर्मला मैडम ने, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने, उसने कानून थोड़ा ऐसा बनाया, ये रही हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, इन्होंने कानून बनाया, नहीं नहीं नहीं, अब आपको रिबेट नहीं मिलेगा। आपने तो कहा था एटी सेवन ए में पच्चीस हजार रुपए की छूट देंगे हम, तो अब क्यों नहीं दे रहे? आपका सात लाख रुपए तक इनकम होगा तब आपको एटी सेवन ए आपके लिए रहेगा। अगर सात लाख रुपए से इनकम एक्सीड होगा आपको कोई टैक्स में रिलीफ एटी सेवन में नहीं मिलेगा। हम मान लेंगे आप बहुत अमीर आदमी हो और आप बहुत अच्छा कमाते हो, आपको इस इनकम पे टैक्स देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। कितने टैक्स बन जाएंगे? साठ हजार आपको पूरे के पूरे टैक्स देने ही देने पड़ेंगे। यानी सर पच्चीस हजार रुपए से अगर ज्यादा टैक्स बना तो पूरा देना है, कोई डिडक्शन नहीं। पच्चीस से कम बना तो जितना टैक्स बन रहा है उतने की डिडक्शन मिलेगी। ऐसा नहीं कि दस हजार का टैक्स बना, सरकार से बोलो लाओ पंद्रह हजार, आपने पच्चीस हजार की छूट दे रखी थी, नहीं तो दस हजार। मोदी साहब साथ में बैठे थे, मोदी साहब साथ में बैठे हैं और मोदी साहब सोच रहे हैं यार टैक्स साठ हजार रुपए है और कुछ भी लिया जाए क्या। उन्होंने कहा हमारे देश की अर्थव्यवस्था में पढ़ने लिखने की शिक्षा के हम फ्री में पढ़ाना चाहते हैं, उसके लिए पैसे का इंतजाम करना है।
स्वच्छ भारत अभियान करना है, साफ सफाई पे खर्चा करना है, उसके लिए पैसे के इंतजाम करना है, हॉस्पिटल के अंदर पैसे देने हैं, उसके लिए पैसे इंतजाम करना है। कहां से लाए निर्मला सीतारमन पैसे बताओ? मोदी जी पूछते हैं बताओ निर्मला इसका इंतजाम कहां से करें? निर्मला सीतारमन ने कहा इसका इंतजाम तो हम किसी भी चीज का इंतजाम कहां से करते हैं आप बताओ मोदी जी। बोलते हैं हम टैक्स से करते हैं। तो बोला इसका भी इंतजाम टैक्स से करो। तो इन्होंने कहा कि एक काम करो, हम लगा देते हैं प्लस फोर परसेंट सेस। सेस क्या होता है सर? सेस होता है एक्स्ट्रा चार्ज। अब सीधा फोर परसेंट है, पहले वन परसेंट था, फिर टू किया, फिर थ्री किया, फिर फोर किया। ये फोर परसेंट जो सरकारी स्कूल होती है उनके ऊपर खर्च किया जाता है। ये फोर परसेंट जो कि आपका मान लेते हैं हॉस्पिटल है उसके ऊपर खर्च किया जाता है। तो यहाँ फोर परसेंट से क्लीन आपका जो स्वच्छ भारत अभियान है यहाँ से उन सभी को मिला के फोर परसेंट, ओहो कितना टैक्स लेंगे। लेकिन फोर परसेंट जो बताया गया वो बताया गया जब टैक्स बनेगा उसके ऊपर फोर परसेंट, दैट इज आपसे ज्यादा नहीं लेंगे। इतना तो अमीर हो, दस लाख रुपए कमा रहे हो महीने के, आपके इतने सारे इनकम हो रहे हैं अस्सी नब्बे हजार रुपए महीने का, फिर भी रोते हो, चौबीस सौ रुपए दो गरीबों के नाम के। और गवर्नमेंट ने चौबीस सौ रुपए आपसे गरीबों के नाम से काट लिए और ये बन गया हमारा tax liability. Tax liability government ने कहा चुपचाप टैक्स दे दो, नहीं तो आपके घर पे अभी सीबीआई, आपके घर पे कौन कौन Income tax वाले डिपार्टमेंट छापा मारेंगे तो अकल ठिकाने आ जाएगी, चुपचाप टैक्स दे दो। अभी भी बहुत लोग चोरी करते हैं टैक्स की, बहुत लोग चोरी करते हैं, तब दे भी देते हैं बहुत लोग अच्छे ईमानदार भी, ऐसे नहीं कि सभी के सभी बेकार है, मैं तो बड़ा ईमानदार हूँ। अच्छा सर, मतलब इस एग्जाम्पल से तो इतना समझ में आया कि अगर पच्चीस हजार तक का टैक्स बनेगा तो हमें स्वच्छ भारत वगैरह में भी कुछ नहीं करना। जी हाँ, नहीं करना। और पच्चीस हजार से अगर ऊपर जाएगा तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, और टैक्स भी देना पड़ेगा, और टैक्स के साथ साथ उसके ऊपर चार परसेंट का सेस भी देना होगा। सेस होता है एक्स्ट्रा बर्डन, सेस होता है एक्स्ट्रा बर्डन। ओके सर, क्या मैं आपसे एक सवाल पूछूं? क्या मैं आपसे एक सवाल पूछूं? आप बुरा ना माने तो एक सवाल मैं पूछ लूं? सर पूछ लो एक सवाल। ये रहा एक सवाल, होपफुली आपको दिख रहा होगा ये सवाल। अगर मेरी इनकम, अगर मेरी इनकम कितनी हो जाए, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, चार लाख नब्बे हजार मेरी इनकम है, तो आपको पूरा कैलकुलेट करके टैक्स लाइबिलिटी बताना है। चार लाख नब्बे हजार अगर मेरी इनकम हो तो आपको मेरी टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करके बताना है। इस पे अभी बाद में आते हैं, थोड़े से बाद में आएंगे। चलो मैं अपने एग्जाम्पल ही लिख ही देता हूँ। मैंने सोचा लिखा लिखाई करें, बट मेरे को लिखा लिखाई में मजा नहीं आता, मैं खुद ही लिखना पसंद करता हूँ कि मेरे को तसल्ली मिलती है कि मैं लिख रहा हूँ तो बच्चे उसको देख भी रहे हैं, ऑब्जर्व भी कर रहे हैं। लिखा लिखाई पीपीटी में मुझे मजा नहीं आता क्योंकि मेरे पास तो सारा मटेरियल अवेलेबल है।
सब कुछ टाइप हो जाता है, लेकिन मैं लिखना ही पसंद करता हूँ। थोड़ा सा बस ये है, थोड़ा टाइम जरूर मैं इस वजह से खा जाता हूँ, तो बच्चों को लगता होगा सर इतना टाइम वेस्ट मत किया करो, लेकिन अब कर सक कर देते हैं, कोई बात नहीं, अच्छे जगह टाइम वेस्ट करते हैं। आप बताइए आपकी इनकम छः लाख दस हजार है, आप टैक्स बताइए कितना बनेगा, फटाफट कैलकुलेट करके बताइए छह लाख दस हजार पे और एक बताइए नौ लाख पे। आप टैक्स निकाल के बताइए, अगर छह लाख इनकम हो तो कितना टैक्स बनेगा और नौ लाख इनकम हो तो कितना टैक्स बनेगा। फटाफट मैं आपका पांच मिनट वेट करता हूं, आप मैं उम्मीद करूंगा कि आप बताएंगे, फटाफट जल्दी जल्दी बताइए। बच्चों ने बताया क्या? Option one no tax, no tax बिल्कुल सही जवाब, कोई टैक्स नहीं, एकदम सही जवाब, सभी बच्चे सही बोल रहे हैं कि नो टैक्स। अमित कुमार मौर्य कहते हैं कोई टैक्स नहीं लगेगा, ईशान कहते हैं सर कोई टैक्स नहीं लगेगा। ऑप्शन टू पे बताइए जल्दी जल्दी, ऑप्शन टू पे बताइए, ऑप्शन टू पे बताइए क्या टैक्स लगेगा। सर नौ लाख पे बासठ हजार चार सौ, छियालीस हजार आठ सौ, यहाँ पे बच्चे कुछ गल, आ, गड़बड़ गड़बड़ बता रहे हैं। नो टैक्स, वो हम छः लाख पे नो टैक्स, तो मैं छः लाख वाला तो मैक्सिमम बच्चों ने कह दिया, ऐसे कहा कि सर आप कैसी बातें कर रहे हैं, तीन लाख पे तो आपका जीरो ही रहेगा और नेक्स्ट थ्री लाख पे आपका रहेगा पाँच परसेंट, तो बना पंद्रह हजार। सरकार ने एटी सेवन ए भी तो दे रखा है आपको, बाकी पंद्रह हजार टैक्स बनता, लेकिन आपको सरकार ने टैक्स बनता है आपका ये, सरकार ने लेस कर दिया यहाँ से एटी सेवन ए, बोला जाओ तुम्हारे पंद्रह के पंद्रह हजार माफ कर देंगे, पच्चीस हजार तक माफ किए गए हैं, तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी बन गई जीरो, टैक्स लाइबिलिटी बन गई, लाइबिलिटी बन गई जीरो, टैक्स लाइबिलिटी बन गई जीरो। पैंतालीस हजार, छियालीस हजार, देखते हैं सर दूसरे की बात करते हैं, दूसरे की बात करते हैं। आपके नेक्स्ट थ्री लाख पे छह लाख हो गया टोटल, फाइव परसेंट और दैट इज बना आपका पंद्रह हजार। और फिर से नेक्स्ट, क्योंकि नौ लाख की इनकम है, फिर से थ्री लाख होगा तभी बनेगी बात। थ्री लाख पे आपके हो गए दस परसेंट, दैट इज़ आपके आ गए तीस हज़ार। इसका मतलब सर आपका जो बन गया वो ज़्यादा बन गया, पच्चीस से पैंतालीस, तो टैक्स बना आपका पैंतालीस, इसके ऊपर प्लस करोगे फोर परसेंट का सेस। जब भी मैं टैक्स पूछूं तो सेस ऐड करके बताओगे, तो फोर परसेंट यानी पैंतालीस हज़ार पे फोर परसेंट यानी अठारह सौ रुपये बने, और अठारह सौ को जब प्लस कर देंगे तो जिन बच्चों का छियालीस आठ सौ था वो बच्चे हंड्रेड परसेंट ठीक थे। पैंतालीस हज़ार वालों का गलती ये रहा कि उन्होंने सेस ऐड नहीं किया होगा। छियालीस आठ सौ, छियालीस आठ सौ सर दस के पर नब्बे आपने क्या जवाब दिया है, दस के पर। सर अगर फर्स्ट वाला छः दस है तब भी जीरो हो जाएगा, छः दस पे भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि दस हजार पे कितना लगाओगे हजार, तो टोटल बनेंगे सोलह हजार, और पच्चीस हजार तक सरकार ने छूट दे रखी है। कितनी छूट दे रखी है, पच्चीस हजार। और ये हमेशा टोटल इनकम पे निकलता है, हम धीरे धीरे इसको बढ़ाएंगे। इसके लिए हमने दो क्लासेस रखी हैं इसलिए, ताकि धीरे धीरे मैं बताऊं और धीरे धीरे सारी बात बताऊं। एक दिन में कई बार ऐसा देखा है मैंने, पता नहीं कई बार मैं यूट्यूब पे भी कई बार देखता हूं तो एक ही मतलब एक मिनट में सब खत्म हो जाता है। तो I don't know, अगर मैं इस तरीके से बता रहा हूं तो डेफिनेटली आपको बिल्कुल समझ आ रहा होगा, हाँ भाई क्या प्रोसेस है, कैसे जाना है, मतलब कैसी भी समस्या आ जाए उसका सॉल्व कर लोगे। तो बहुत जल्दी जल्दी फटाफट मैं चाहता तो आज दोनों रिज्यूम खत्म कर देता और फिर हो भी जाता, फिर बहुत सारी बातें नहीं बता पाता मैं उसमें। फर्स्ट वाला है सर, फर्स्ट वाला छः दस है। अच्छा ये पूछ रहा, हाँ जी छः लाख दस हजार है, फर्स्ट वाला छः लाख दस हजार है, छः लाख दस हजार है। यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है डाउट? यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए। सर फर्स्ट वाले का दस के पर टेन परसेंट और लगेगा सर, यस दस परसेंट और लगेगा, छह लाख। ओहो मैंने गड़बड़ कर दी, मेरी गलती बता रहे हैं और मैं भूल गया, ओ my God sorry, मेरे से गलती हो गई, मेरे से गलती हो गई, मैं आपकी बात ही नहीं समझ पा रहा था, बात ही नहीं समझ पा रहा था। कितनी बार आपने मुझे बताया, लेकिन मैं सोच रहा था पता नहीं क्या पूछ रहे हैं बच्चे, मैं आपकी बात समझ नहीं पाया। एक हज़ार तो ये हो जाएगा सोलह हज़ार और ये हो जाएगा सोलह हज़ार, ये हो जाएगा ज़ीरो।
यहां तक कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? और ये किस किस पे लगेगा? Individual, H U F, A O P, B O I. बहुत सारे इसके अंदर बातें हैं। टैक्स सिर्फ आप यकीन नहीं मानोगे, सिर्फ जो अगर मैं टैक्स के रेट सारे समझाने लगा हूं तो कम से कम इसको समझाने समझाने मुझे चार से पांच घंटे लग जाएंगे। बहुत सारे इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, इसीलिए मैं स्लो स्लो वही चीजें मैं बिल्कुल प्योरली, बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि सीए के स्टूडेंट होंगे, वो पढ़ भी रहे होंगे, उनको लगेगा कि सर ऐसे बता रहे हैं, ऐसे भी होगा, ऐसे भी होगा। मैं बिल्कुल स्लो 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 ले जाऊंगा। जब मैं फास्ट ले जाऊंगा, अगर आप यहाँ पे एकदम एकदम परफेक्ट हो जाएंगे तो मैं फिर फास्ट भगाऊंगा यहाँ पे आपको। नो डाउट सर, यहाँ तक क्लियर हो गया, यहाँ तक कोई डाउट नहीं। हेलो, अब एक बंदा, एक व्यक्ति आपके सामने मैं दिखाता हूं उसने करा क्या, और वो तो पागल हो गया भाई साहब, पागल हो गया वो व्यक्ति। सर पागल हो गया, कैसे पागल हो सकता है कोई? हाँ जी मैं सही बोल रहा हूं, वो व्यक्ति पागल हो गया। सर कैसे? इनकम थी उसकी सात लाख दस हजार, सात लाख दस हजार। आप भी उस व्यक्ति के दुर्दशा पे, हालात पे हंसोगे। सात लाख दस हजार, पहले तीन लाख पे सरकार ने बोला जीरो, बोला ओके। अगले तीन लाख पे सरकार ने कहा नेक्स्ट वाले तीन लाख पे पांच परसेंट, दैट इज फिफ्टीन। बचा नेक्स्ट कितने बचे? एक लाख दस हजार, क्योंकि नौ लाख तक जाता है ये, तो एक दस पे कितने परसेंट? टेन परसेंट, बना ग्यारह। टैक्स कितना हुआ? टैक्स हुआ छब्बीस हजार, छब्बीस हजार टैक्स हुआ, टैक्स हुआ छब्बीस हजार। और हमारे निर्मला सीतारमन, निर्मला सीतारमन से टैक्स पेयर ने सवाल पूछा, अब फिर वोट नहीं देंगे हम तुम्हें, अब बताओ मेरी इनकम मात्र दस हजार बढ़ी और तुम हमसे टैक्स वसूल रहे हो, छब्बीस हजार रुपए। इससे तो अच्छा होता ये दस हजार मेरे पास नहीं आता, दस हजार जैसे ही कोई देता मैं बोलता मुझे माफ करो, इस दस हजार को आप वापस ले लो, हमें नहीं चाहिए ये दस हजार। इस दस हजार को अगर मैंने ले लिया तो मेरे को छब्बीस हजार सरकार को देना पड़ेगा, ये कैसी मुश्किल है, कैसी मुसीबत है, तो ये दस हजार तो मैं लूंगा ही नहीं। यानी ये समस्या किसके पास आ गई? पब्लिक के पास। निर्मला सीतारमन जी ने सोचा बात तो सही है, बात तो सही है यार, दस की इनकम बढ़ी और बंदे पे छब्बीस हजार का टैक्स। रुको रुको, छब्बीस नहीं, प्लस में फोर परसेंट और जुड़ेगा। ये तो पागल हो गया, बोला ऐसा कैसे कर दिया, क्या कर दिया, मेरा दिमाग खराब हो गया, ऐसा तो नहीं चलेगा भाई, हम नहीं देंगे ये टैक्स। गवर्नमेंट ने बोला ठहरो, आपकी इनकम कितनी बढ़ी? बोला मेरी इनकम तो वैसे देखा जाए सात लाख तक तो जीरो थी, दस ही हजार तो बढ़ाई इनकम, अब तुम छब्बीस हजार टैक्स मान रहे हो। गवर्नमेंट ने बोला रुको, दस हजार इनकम बढ़ी है ना, तो हम सिर्फ बढ़ी हुई जितनी भी इनकम है उस दस हजार को टैक्स में ले लेंगे। यानी सर समझ में नहीं आया क्या कहना चाहते हो आप, कभी-कभी तो दिमाग खराब हो जाता है मेरा। गवर्नमेंट ने कहा आपका टैक्स कितना बनता है? मैंने बोला छब्बीस हजार। ओहो, और आपका एक्स्ट्रा इनकम कितना है जो सात लाख से एक्स्ट्रा है? मैंने बोला दस हजार। तो बोला सोलह हजार रुपए का हम तुम्हें रिबेट देंगे। अब जो सत्तासी ए मिलेगा इसको बोलते हैं मार्जिनल रिलीफ। हम तुम्हें सोलह हजार का रिबेट देंगे और अब आपको दस हजार रुपए पे तो टैक्स देना ही देना पड़ेगा। दस की इनकम बढ़ी तो इनकम पे दो ना भाई टैक्स, हम तुमसे ऐसा थोड़ी कर रहे हैं कि तुम्हारे बेसिक एग्जम्पशन सारी खा गए, दस पे तुम्हें टैक्स देना पड़ेगा। और इसके ऊपर बच्चों की पढ़ाई पे थोड़ा ध्यान दे लो, बच्चों की पढ़ाई पे, हॉस्पिटल पे, तो दस हजार पे चार परसेंट चार सौ और लगा के अब इसको जो टैक्स देना पड़ेगा वो देना पड़ेगा दस हजार चार सौ। टैक्स कितना देना पड़ेगा? दस हजार चार सौ। इसका मतलब सर यानी मेरी इनकम बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, इनकम से ज्यादा अगर मेरा, क्योंकि मेरी इनकम देखा जाए तो एक तरीके से गवर्नमेंट ने बोला हुआ सात लाख रुपए तक नो टैक्स, अगर सात लाख एक रुपए भी होता है तो मेरी income tax लाइबिलिटी तो पच्चीस हजार से ऊपर बढ़ गई। एक रुपए मैं तुमसे लूं और पच्चीस हजार सरकार को दूं, ऐसे एक रुपए तू ही रख भाई, ऐसे तो डरेंगे नहीं भाई, नहीं मुझे एक रुपए नहीं चाहिए, मेरे को पच्चीस हजार नहीं देने सरकार को। तो गवर्नमेंट ने कहा कि जितना तुम्हारा बेसिक जाता है, जितनी एक्स्ट्रा इनकम आएगी उस पूरे इनकम को हम टैक्स में मान लेंगे। तो उसके लिए आपका जो रिबेट होगा, रिबेट, रिबेट कैसे देंगे आपको? देंगे एक्चुअल टैक्स जो बन रहा है, actual tax, actual tax minus में एक्स्ट्रा इनकम, एक्स्ट्रा जो भी आपकी इनकम है।
तो आपका टैक्स लाइबिलिटी बनेगा एक लाख चार हजार। और ये बिल्कुल सही फैसला था, मैं मानता हूं। पुराने वाले रिजीम में ये फैसला नहीं लिया गया, इसमें लिया गया है, जिसको हम बोलते हैं मार्जिनल रिलीफ। थोड़ा सा आपको रिलीफ यानी चैन की सांस दी आपको गवर्नमेंट ने यहाँ पे। सर 80 वाले, सर इस केस में 87 ए की वैल्यू चेंज क्यों हुई? चेंज नहीं हुई, चेंज इसलिए हुई क्योंकि आपकी इनकम बढ़ गई। नॉर्मली देखा जाए तो आपको तो टैक्स जो गवर्नमेंट था, गवर्नमेंट अगर बहुत ही हार्ड रूल बनाती तो आपको टैक्स देना पड़ता छब्बीस हजार, और आपकी इनकम कितनी बढ़ी? सिर्फ दस हजार। दस हजार की वजह से आपको छब्बीस हजार। इसलिए गवर्नमेंट ने जितनी आपकी एक्स्ट्रा इनकम है उसी को टैक्स मान के अपने पास रख लेगी कि तुम्हारे ऐसा नहीं हो कि किसी से इनकम लेने से ही मना कर दो आप, तो आपको मान के रख लेगी और इस तरीके से आपको टैक्स देना होगा। सर ये वाली चीज केवल सात दस के लिए है, कुछ सर्टेन सात लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ सतासी रुपए की सीरीज बनता है अमाउंट, वहीं तक के लिए है ये सात लाख। मैं एग्जैक्ट लिखवा दूंगा डिजिट क्या बनता है। यानी सर अगर मेरी लाख सात लाख, अब मुझे अगर आपको समझ में आया ये बात तो एक और क्वेश्चन पूछा जाए, एक और क्वेश्चन पूछा जाए। जी सर पूछा जाए, अब तो पूछ ही लो सर। तो मैं थोड़ी सी इनकम बढ़ा दूं अपनी, ये तो सेम ही रखने वाला हूं, मैं थोड़ी सी इनकम बढ़ा देता हूं, थोड़ी सी इनकम बढ़ा देता हूं। अगर आठ लाख होती तो सर तो, तो भैया तुम्हारे एक लाख की इनकम बढ़ी है, टैक्स तो देना ही पड़ेगा, ऐसे थोड़ी तुम बच जाओगे, तब तो लेंगे टैक्स, ऐसा नहीं है। ये तो बस हमारे कुछ कैलकुलेशन में ऐसी बातें फंस गई जिसके वजह से लिखना पड़ेगा। अगर मान लो सात लाख बीस हजार हो तो अब नेक्स्ट, नेक्स्ट एक बीस पे कितना बनेगा? दस परसेंट, दैट इज बारह हजार, यानी आपका टैक्स बन गया सत्ताईस हजार। आपकी इनकम कितनी बढ़ी? बीस हजार, टैक्स बन गया सत्ताईस हजार। आप इतना समझ के चलना कि भैया हमारी सात लाख तक तो इनकम जीरो हो जाती है सरकार का रिबेट ले करके, तो बस मेरी इनकम इससे बियॉन्ड कितना बढ़ा? बीस, टैक्स बढ़ गया सत्ताईस। तो अब मार्जिनल रिलीफ का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। और मार्जिनल रिलीफ में क्या करेंगे हम? मार्जिनल रिलीफ, मार्जिनल रिलीफ में हमारा टोटल टैक्स कितना बना? सत्ताईस लाख, उसमें से माइनस कर दो, इनकम कितना है हमारा? बीस हजार। तो जो आपको रिबेट दिया जाएगा सिर्फ और सिर्फ दिया जाएगा एक्स्ट्रा सात हजार, क्योंकि तुम्हारे ऊपर सात हजार ही तो एक्स्ट्रा बर्डन आ रहा है, तो तुम्हारा जो टैक्स बनेगा वो कितना बनेगा? बीस हजार। यहाँ पे भी हमें चार परसेंट तो हमें अपने जेब से ही देना पड़ेगा, ये नहीं बच सकते, ये आपको मदद करना पड़ेगा। चार आठ सौ रुपये, तो आपकी बीस हजार आठ सौ रुपये की टैक्स बनेगी, बीस हजार आठ सौ रुपये की टैक्स लाइबिलिटी बन जाएगी जो सरकार को देना होगा। टैक्स लाइबिलिटी वो देना पड़ेगा बीस हजार आठ सौ रुपये। जाइए और सरकार को जमा करिए, ऑनलाइन नहीं जमा करेंगे फिर तो भुगतना पड़ेगा आपको।
ईशान ने बिल्कुल सही जवाब दिया, बीस हजार आठ सौ, बीस हजार आठ सौ। स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर कहाँ तक जाता है, मैं वो टैक्स रेट निकाल देता हूँ कितना बनेगा हमारा। हम्म, वो सर्टेन अमाउंट एक मैं निकाल के बता दूंगा कि इतने तक आपको रिबेट मिलेगा। वो समथिंग सात लाख अट्ठाईस हजार आठ सौ सतासी रुपए ऐसे कुछ अमाउंट है, वो मैं निकाल के कैलकुलेट करके सामने ही बताऊंगा, क्योंकि वैसे लिख दूंगा तो मजा नहीं आएगा। अब मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूं, अगर आपकी इनकम सात लाख, चलो तीस हजार बढ़ाते जाते हैं, अब बताओ क्या होगा। इसका आंसर आपको देना है, सात लाख तीस हजार पे क्या होगा। सात लाख तीस हजार पे मैं ही कर देता हूँ, सात लाख तीस हजार पे क्या होगा सर, सात लाख तीस हजार पे, सात लाख तीस हजार पे सब कुछ सेम रहेगा, मैं बस फटाफट से करने के चक्कर में थोड़ी सी यूज कर रहा हूं पुराना डेटा। ओहो, सात लाख तीस हजार, इसको तीस करो मेरे भाई, तो नेक्स्ट एक लाख तीस हजार पे दस परसेंट, दैट इज आपका बना तेरह हजार। तो पंद्रह और तेरह कितने हुए, पंद्रह और तेरह, पंद्रह और तेरह, अट्ठाईस हजार। अट्ठाईस हजार टैक्स। आपकी इनकम कितनी बढ़ी, तीस, तो हम आपसे तीस से इनकम से ज्यादा तो टैक्स नहीं मांग रहे हैं ना, इनकम तीस से बढ़ गई तो हमसे आपसे उससे ज्यादा तो नहीं मांग रहे, तो आपसे सिर्फ अट्ठाईस हजार ही टैक्स मांग रहे हैं। तो हाँ सर, अब आपको मार्जिनल रिलीफ नहीं मिलेगा, यानी आपको अब सेस भी देना पड़ेगा। और चुपचाप एटी सेवन वन है नहीं आपके लिए, एटी सेवन ए है नहीं, एटी सेवन ए आप एलिजिबल नहीं बचे अब, तो एटी सेवन ए बचे नहीं तो इस पर चार परसेंट आ जाएगा ग्यारह सौ बीस रुपये, ग्यारह सौ बीस। अब आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी उनतीस एक सौ बीस रुपये, टैक्स लाइबिलिटी उनतीस एक सौ बीस रुपये, उनतीस एक सौ बीस रुपये। बताइए यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है?
न्यू रिज्म का सभी स्टूडेंट को क्लियर है, बस मुझे यहाँ पे आ, कुछ डिडक्शन एग्जेम्पशन वो धीरे धीरे हम बढ़ते जाएंगे। हमने दो क्लासेस लिए, इसके ऊपर सरचार्ज भी लगता है। अभी तक मैंने बस छोटे छोटे इनकम रखे हैं, अब मैं पचास लाख से ऊपर भी इनकम लेके जाऊंगा तो पचास लाख से ऊपर हमारा एक और टैक्स लग जाता है, that is surcharge, वो भी हम देख लेंगे। इस पे भी स्पेशल मार्जिनल रिलीफ मिलता है तो वो भी देखेंगे, न्यू रिज्म ओल्ड रिज्म भी देखेंगे। यहां तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है तो आप घर से मैं कुछ दे रहा हूं इनकम, इसके ऊपर टैक्स निकालेंगे। अगर आपकी इनकम पाँच लाख चालीस हजार है तो निकाल के बताएंगे, छः लाख नब्बे हजार है तो निकाल के बताएंगे, सात लाख पाँच हजार है तो निकाल के बनाएंगे, सात लाख छः हजार दो सौ पच्चीस पचास जो भी ऐसे लिख दिया तो बताएंगे, नौ लाख सतासी हजार छः सौ चौरासी रुपये। ये लो, एक दो तीन चार पाँच सवाल दिए हैं, इस पांच सवाल का आपको आंसर निकाल के अगली क्लास में लाना है। अगली क्लास के लिए होमवर्क यही देते हैं। अभी सिर्फ हमने इसका टैक्स का इतना सा पार्ट किया है। अगली क्लास में हम एक तो ओल्ड रिज्म देखेंगे, मतलब पुराने समय पे क्या चला करता था, वो कॉम्प्लिकेटेड था। फिर दोनों से कंपेयर करेंगे कि किसमें टैक्स हमारा सबसे कम बन रहा है और वही प्लानिंग हम करके चलेंगे। तो सर आज की क्लास यहीं पे हम एंड करते हैं। अगली क्लास के अंदर हम इससे आगे बढ़ेंगे। अभी तक हमने सिर्फ कैलकुलेशन का पार्ट सीखा है और इसको मैं पहले, मेरा पढ़ाने का थोड़ा सा तरीका अलग है, पहले मैं आपको प्रैक्टिकल बता देता हूँ, फिर मैं आपको थ्योरी पढ़ाऊंगा, ताकि आप सब चीज़ों को कनेक्ट कर पाएँ। जो मेरा मानना है, जो मैं पढ़ता हूँ पर्सनल ओपिनियन, कोई मुझे प्रैक्टिकल समझा दे, फिर मैं थ्योरी पढ़ाऊँ आपको पूरा एकदम दूध का दूध पानी का पानी समझ में आएगा। अरे हाँ हाँ ऐसा ऐसा तो कर लिया है तो जल्दी समझ में आता है। अगर मैं पहले बताता एटी सेवन ए ये होता है, इसके अंदर ऐसे बताया, मार्जिनल रिलीफ होता है, ये होता है, तो आप बोलोगे क्या बातें कर रहे हो, समझ में नहीं आता। तो अभी आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया होगा। चलिए गुड नाइट। बैच देखिए आगे निकल जाएगा, आपके जितने भी फ्रेंड हैं उनको आप बता सकते हैं कि भैया जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो। रेफर प्रोग्राम भी चल रहा है, आपको पता ही होगा, एप्लीकेशन पे आता रहता है कि आप अपने स्टूडेंट अपने कॉलेज में फ्रेंड को बता सकते हैं, वहाँ पे आपको ट्वेंटी परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। तो आप अपने इस शिक्षा धाम को सपोर्ट करिए। Thank you so much. मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम इससे थोड़ी और लंबी क्लास लेंगे, that is two hour plus की क्लास जाने वाली है next class. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।